वेलकम बैक माई यूटूब चैनल सॉफ्ट टिकनिक और हमारी वेबसाइट और आपकी वेबसाइट सॉफ्टिकनिक डॉट कॉम आप यहां से और मोडल की फाइल्स और माई अकाउंट की फाइल्स रियल में की फाइल्स एटीस ही आप डाउनलोड कर सकते हैं तो अगर आप मेरे चैनल पे भी नए हैं सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब कीजिए आज हम आपको बताने वाले हैं ड्राइबर इस्टॉलर अनलोग टूल जो मिडिया टेक को अलकम और एडिवी लिव इस्वी आपके PC में कोई भी प्रोब्लम आ रही है ड्रेबर इस्टॉल करते हैं आपका PC रिस्टार्ट हो जाता है या यलो मार्क आ जाता है कोई भी प्रोसेस करते हैं तो रेड एरर आ जाता है आपका प्रोसेस सक्सेस्फुल नहीं होता unlocking या flashing जो भी है और भी bypass नहीं हो पाता तो हमारी website पर आएंगे drivers को download करेंगे link description में मैं आपको देदूंगा आप यहां से इसको download करेंगे और इसको कैसे install करना है ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ ताकि अच्छे तरह से मैं आपको बता सकूँ पूरा प्रोसेस की क्या कैसे करना वाला है ये setup 75 MB का है आप इसको बहुत ही आसानी से download कर सकते हैं और इसे install करने का पूरा प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा अगर आप कोई phone online unlocking कराना चाहते तो आप हमारी इस number पर contact करके हमसे रफ्टा कायम करें और अपना phone unlock करवा सकते हैं और बाकी प्रोसेस आप खुद कर सकते हैं हमारी बहुत सारी वीडियों पढ़ी हुई है हमारे साइट पे आप वहाँ से वीडियों देख सकते हैं और खुद बाखुद unlock कर सकते हैं अगर कोई error आता है कोई issue आता है तो आप हमें इसको हम double click करके run करेंगे S करेंगे यहां देख सकते हैं बहुत सारे drivers और visual c++ 2008, 2010, 2015 जो भी है यह सारे हमें install कर लेना है यह driver से बढ़िया कोई सा भी driver नहीं unlock tool अगर work करते हैं या UMT, MRT, कुछ भी आप use कर रहे हैं उसके लिए सबसे best driver यह है, all-in one driver है यह एक बार आपको install करना है आपका काम पूरा-पूरा successful हो जाएगा, आप किसी में भी tool में भी काम करते हो हमें simply क्या करना इन पर tick रहने देना है अगर आपको simple एक ही चाहिए हो, तो आप सब पर untick कर सकते हैं या leave usb चाहिए तो आप leave usb पर tick रहने दीजिए, अभी हम आपको सारा करके install दिखाने वाले हमने install पर click किया फूरा देर का यह process से उसके बाद देख सकते हैं यह done हो गया बस एक छोटा सा यह process था आप बहुत ही आसानी के साथ इसको install कर सकते हैं आपको leave usb इस्टाल करेंगे, leave usb इस्टाल करने के लिए आपको यहां लाना है अपने phone को media take में connect करना है यहां MTK का port बनेगा उस पर करके आप install पर click कर देंगे आपका leave usb filter सकसेज हो जाएगा थैंक्स फॉर वाचिंग, मिलते हैं अगली किसी वीडियो में बाबाई